MATHS PLUS MOTIVATION एक बार पुनः आज हम लेकर आए हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। आप देख सकते हैं यूपीटीटी सीटीटी के आधार पर यहाँ पर आप सभी को मालूम है कि किस तरह से यहाँ पर पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो आज हम लेकर आए हैं पर्यावरण एवं सतत विकास। इस वीडियो तक, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेकर आए हैं, खासकर सीटीटी में इस तरह के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। आइए आज का पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कुछ है उसको हम नज़र डाल लेते हैं। पहला क्वेश्चन है पर्यावरण किससे बनता है। तो यहाँ विकल्प चार आप देख सकते हैं, लिखा है जे जीवीय घटकों से, भू आकृतिक घटकों से, अजैव घटकों से, और डी विकल्प है उपयुक्त सभी। तो बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है पर्यावरण किससे बनता है। तो ये जो तीन चीज़ें हैं यहाँ पर, इन तीनों चीज़ों से मिलकर अर्थात जीवी घटक, भू आकृतिक घटक और अजैव घटकों से मिलकर पर्यावरण बनता है। तो यहाँ विकल्प जो सही हुआ है वो डी विकल्प यहाँ पर सही हो गया है। अगले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है सतत विकास के लिए आवश्यक क्या है। विकल्प ए है यहाँ पर जैविक विविधता का संरक्षण, बी है प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण, और सी है निर्धनता को घटाना, और डी विकल्प यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है उपरोक्त सभी। तो सतत विकास के लिए आवश्यक ये तीनों चीज़ें यहाँ पर भी हैं, तीनों विकल्प यहाँ पर सही हैं, अर्थात डी विकल्प पुनः सही हो जाएगा और वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर है, बहुत इंपॉर्टेंट, आप देख सकते हैं लिखा है पर्यावरण अनुकूल उपभोक्ता उत्पादों को चिन्हित करने के लिए सरकार ने क्या आरंभ किया है। पहला विकल्प है एगमार्क, बी है एकोमार्क, और आ, सी है I S I mark, D है वाटर मार्क। तो हमें ध्यान देना है क्वेश्चन नंबर थ्री का कौन सा विकल्प होगा, ये आप देख लीजिए, इको मार्क यहाँ पे सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर फोर है मीथेन हाइड्रेट के निक्षेपों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं। तो हमें ये देखना है, क्वेश्चन नंबर फोर को ध्यान से देख लेना है। पहला जो यहाँ पर कथन दिया गया है वो है भूमंडलीय तापमान तापन के कारण आ, इन निक्षेपों से मीथेन गैस का निर्मुक्त होना प्रेरित हो सकता है। और सेकंड जो है मीथेन हाइड्रेट के विशाल निक्षेप उत्तर ध्रुवीय टुंड्रा में तथा समुद्र अधस्थल के नीचे पाए जाते हैं। तीसरा यहाँ पर है वायुमंडल के अंदर मीथेन एक या दो दशक के बाद कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत हो जाता है।
तो यहाँ पर हम आपको बता दें तीनों ही, तीनों जो कथन है वो बिल्कुल सही है। और ऐसे में हम देख लेते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पर वन, टू और थ्री करके दिया गया है। तो इसको हमें यहाँ पे देखना है और हम यहाँ पे देख रहे हैं चौथे क्वेश्चन का जो डी विकल्प है वो एकदम सही होगा, वन टू थ्री, यहाँ तीनों कथन सही हैं, तीनों कथन को ध्यान से आपको पढ़ना होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव आप देख सकते हैं क्या कुछ है, जरा ध्यान से देख लेते हैं। लिखा है पर्यावरण, पर्यावरण से अभिप्राय है। तो पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? विकल्प ये यहाँ लिखा है भूमि, जल, वायु, पौधों एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है। बी विकल्प यहाँ पर है उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे रहती है। और सी विकल्प यहाँ पर है भौतिक, जैविक व सांस्कृतिक तत्वों की अंतः क्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होती है। तो आप ध्यान देने की आवश्यकता है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पर्यावरण के अंतर्गत हैं और इसलिए विकल्प यहाँ पर डी एक बार पुनः सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर लेते हैं। यूएनईपी का मुख्यालय अवस्थित है, कहाँ पे है <clears throat> ये बताना है। तो विकल्प ए है जेनेवा में, बी है काठमांडू में, सी है नैरोबी में और डी यहाँ पर नई दिल्ली में है। तो हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर होगा वो हम आपको बता देते हैं, नैरोबी। विकल्प यहाँ पर थ्री, विकल्प यहाँ पर सी बिल्कुल सही है सिक्स्थ, क्वेश्चन नंबर सिक्स का। यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या है ये भी जानने की आवश्यकता है। यूएनईपी की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस नेशंस environment और पी फॉर यहाँ पर प्रोग्राम। तो इस तरह से बहुत आसानी से आप यहाँ पर इसका फुल फॉर्म आपको याद हो गया होगा। यूएनईपी का मुख्यालय नैरोबी में है, ये हमने आपको बताया है। विकल्प यहाँ पर सी सही है। तो इस तरह से हमें देख लेना है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, आप देखिए लिखा है अधोलिखित में कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है। क्वेश्चन विकल्प जो है यहाँ पर विकल्प ए है श्वसन, बी है प्रकाश संश्लेषण, सी है जैविक पदार्थों का क्षय और डी विकल्प यहाँ पर ज्वालामुखी क्रिया। तो हमें क्वेश्चन नंबर सेवन का यहाँ पर देख लेना। क्वेश्चन नंबर सेवन का जो बी विकल्प है वो बिल्कुल सही है।
प्रकाश संश्लेषण कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है? तो प्रकाश संश्लेषण कार्बन की मात्रा को नहीं बढ़ाता है। या इस तरह से क्वेश्चन नंबर टेन हम लोग देख लेते हैं। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ कब? विकल्प ए है उन्नीस सौ इक्यासी, बी है उन्नीस सौ छियासी और सी उन्नीस सौ पचानवे है, डी दो हज़ार है। तो देख लेते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर टेन का यहाँ पर उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था, तो विकल्प इस आधार पर हो जाता है बी यहाँ पर सही है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन की बारी है यहाँ पर। आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन को हम लोग ध्यान से देख लेते हैं। लिखा है नीचे क्वेश्चन आप देख सकते हैं, पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था ये हमें देखना है, ध्यान से देख लेना है। और यहाँ दिया गया है विकल्प ए दिया गया वाशिंगटन, बी है जेनेवा और सी विकल्प यहाँ पर आप देख सकते हैं वो है आ, रियो डी जे, जेनेरियो और डी विकल्प है ब्यूनस आयर्स। तो यहाँ एलेवेंथ क्वेश्चन का जो सी विकल्प है वो बिल्कुल सही है, रियो डी जेनेरियो में पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आज का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में पहला है प्रकाश संश्लेषण, दूसरा है श्वसन, तीसरा जैव पदार्थों का अपक्षय, चौथा ज्वालामुखी क्रियाएं। और इसमें लिखा है उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती हैं? तो ये हमें देखना है, कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है इस समय हमारे पास, और पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ती हैं। विकल्प देख लेते हैं यहाँ पर कौन सा सही है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का यहाँ पर सी विकल्प सही है, टू, थ्री और फोर, यानी कि प्रकाश संश्लेषण। अभी पिछला क्वेश्चन भी आया था यहाँ पर, आपने देखा था, तो वहाँ पर प्रकाश संश्लेषण कार्बन को नहीं जोड़ती है, बाद में की श्वसन, ज्वालामुखी क्रियाएं, जैव पदार्थों का जो अपक्षय है ये कार्बन डाइऑक्साइड को जोड़ती हैं। प्रकाश संश्लेषण में ऐसा नहीं होता है और इसलिए टू, थ्री, फोर यानी कि विकल्प यहाँ पर सी एकदम सही है। और क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आप देख सकते हैं लिखा है नीमा से आशय है। नीमा की फुल, फुल फॉर्म एक तरह से यहाँ पूछा गया है, एन ई ए एम ए से क्या आशय है, इसका अर्थात क्या फुल फॉर्म है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हो गया है। और इसका जो बी विकल्प है national environment assessment monitoring authority, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है फुल फॉर्म नीमा का। एक बार पुनः हम रिपीट कर देते हैं, national environment assessment monitoring authority. तो अब विकल्प यहाँ पर बी सही है, एग्जैक्ट यहाँ पर विकल्प यहाँ पर बी सही हो जाता है और ये हमें यहाँ पे देख लेना है। इस क्वेश्चन का विकल्प बी सही है, बी पे हम टिक लगा देते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 यहाँ पर देख लेते हैं, धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतरपीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है। क्वेश्चन नंबर 14 का यहाँ विकल्प ए सही है, प्राकृतिक संसाधन, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर प्राकृतिक संसाधन होगा। क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से पृथ्वी ग्रह पर कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड का योगदान करता है। फिर एक बार वही क्वेश्चन रिपीट हुआ, तो आप देख सकते हैं फिर एक बार वही उसी टाइप के विकल्प हैं। इसका मतलब ये हुआ ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसलिए इस पे हमें ध्यान देना है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ज्वालामुखी क्रिया, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, जैव पदार्थ का क्षय। तो एक बार पुनः यहाँ पर विकल्प जो है वो सी विकल्प होगा, one two three, one two three नहीं होगा, प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकलता है और इसलिए फोर हो जाएगा, वन टू फोर। और ये विकल्प कौन सा सही है, विकल्प यहाँ पर हम देख रहे हैं सी विकल्प एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर 16, विश्व पर्यावरण दिवस जिस तारीख को मनाया जाता है वह दिन कौन सा है। तो यहाँ ये सभी को मालूम है, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और ये 5 जून बिल्कुल सही आपने आइडिया लगाया है और ये बिल्कुल सही है 5 जून। सीटीटी के दृष्टिकोण से हम देख रहे हैं यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसलिए क्वेश्चन नंबर 17, यहाँ लिखा है ई पी ए का पूर्ण रूप क्या है, ई पी ए। तो 17 का यहाँ पर सी विकल्प सही है, environmental protection agency. EPA का फुल फॉर्म है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, ध्यान रखना है आपको इसका फुल फॉर्म। अभी तीन फुल फॉर्म की यहाँ पे हमने बात की है, एक नीमा, नीमा की full form national environment assessment monitoring authority, UNEP की मैंने बात करी यहाँ पर, तो यूएन का मतलब यूनाइटेड नेशंस, ई फॉर यहाँ पर एनवायरमेंटल और पी मतलब प्रोग्राम।
तो अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर उसको हम लोग देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है 18, क्वेश्चन नंबर 18 लिखा है पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहते हैं, ये हमें यहाँ पर देखना है। भूमंडल, जलकण, वायुमंडल, जलमंडल। क्वेश्चन नंबर 18 का विकल्प यहाँ बिल्कुल सही होगा, वायुमंडल।
यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 है, वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत है ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का, नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन का। तो विकल्प यहाँ पर सी बिल्कुल सही होगा, नाइट्रोजन का। ये 78% होता है, हम आपको ये भी बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 की अब बात करेंगे।
परसेंट अप्रॉक्सीमेट। अगला क्वेश्चन है वायु एक है यौगिक, तत्व, मिश्रण, विद्युत अपघट्य है। तो ये हमें देखना है। 20 का यहाँ पर सी विकल्प एकदम सही है, वायु एक मिश्रण है बहुत सारी गैसों का। और क्वेश्चन नंबर 21, हरित विकास यानी कि ग्रीन, ग्रीन डेवलपमेंट का लेखक कौन है? हरित विकास नाम की ये जो किताब है उसके लेखक कौन है, ये हमें यहाँ पे बताना है। क्वेश्चन नंबर 21 का कौन सा विकल्प सही होगा ये देख लीजिए। यहाँ पर डब्ल्यू एम एडम्स होगा, ये बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर 21 का होगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। तो शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है ये हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर 22 का डी विकल्प यहाँ पर होगा 78%। अभी अभी हमने ऊपर देखिए लिखा ही था कि शुष्क हवा में नाइट्रोजन की जो मात्रा होती है वो 78% होती है, लगभग सर्वाधिक होती है, ये मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं 23 है, निम्नलिखित में से किस एक को छोड़कर बाकी सभी देशों, देश की प्राकृतिक पूंजी में सम्मिलित किए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 23 का है और विकल्प यहाँ 23 का हम आपको बता दें सी विकल्प यहाँ सही है, सड़कें, सड़कें एकदम सही जवाब यहाँ पर है। और 24 क्वेश्चन नंबर 24 का है, निम्नलिखित नोबेल गैसों में से कौन सी वायु में नहीं पाई जाती है? Helium, argon, radon, neon. Question number 24, question number 24 का विकल्प यहाँ पे सी सही है, रेडान जो है वो वायु में नहीं पाई जाती है, विकल्प सी सही है। क्वेश्चन नंबर 25, सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? ये जल चक्र में, जल चक्र में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है सौर विकिरण की, और इसलिए विकल्प यहाँ पे सी सही है। और क्वेश्चन नंबर 26 यहाँ पर देख सकते हैं, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अब स्थित है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है ये हमें बताना है। तो ये यहाँ पर विकल्प ए सही होगा, एम्स्टर्डम। क्वेश्चन नंबर 27, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान यानी कि N E E R I अब स्थित है, यानी कि कहाँ स्थित है ये हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर 27 का सी विकल्प यहाँ पर नागपुर में स्थित है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान। क्वेश्चन नंबर 28 है यहाँ पर, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियाँ पेड़ पौधे समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी हो जाएगी, ये हमें यहाँ पर बताना है। तो सीधी सी बात है, पेड़ पौधे नहीं होंगे तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। विकल्प डी यहाँ पे एग्जैक्ट सही है कि हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 29 की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, पर्यावरण में निर्मुक्त हो जाने वाली सूक्ष्म कणिकाओं सूक्ष्म कणिकाओं माइक्रोबीड्स के विषय में अत्यधिक चिंता क्यों है? विकल्प ए है, ये समुद्री पारितंत्रों के लिए हानिकारक मानी जाती है। बी है, ये बच्चों में त्वचा कैंसर होने के कारण मानी जाती है। ये इतनी छोटी है कि सिंचित क्षेत्र में फसल पादपों द्वारा अवशोषित हो जाती है। अक्सर इनका इस्तेमाल, डी विकल्प है, अक्सर इनका इस्तेमाल खाद्य पदार्थों में मिलावट के लिए किया जाता है। तो 29 का विकल्प यहाँ पर ए सही है, ये समुद्री पारितंत्रों के लिए हानिकारक मानी जाती है। संभवतः आपने भी यही गेस किया होगा। विकल्प ए यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 30, नगरीकरण एवं औद्योगिकरण हानिकारक है संतुलित विकास के लिए। विकल्प बी है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए, सी है जैव विविधता के संरक्षण के लिए और डी है उपरोक्त सभी के लिए। तो यहाँ पर नगरीकरण और औद्योगिकरण जो है वो सभी के लिए है, संतुलित विकास के लिए भी बाधक है और पर्यावरण पारिस्थितिकी के लिए तो है ही, जैव विविधता के संरक्षण के लिए भी यहाँ पर हानिकारक है, इसलिए विकल्प डी यहाँ पर एकदम सही है, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 31, पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को किसने आरंभ किया? ग्रीन आर्मी को किसने प्रारंभ किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप देख सकते हैं एमपी पीसीएस में क्वेश्चन 2014 में पूछा गया। तो क्वेश्चन नंबर 31 यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है और विकल्प यहाँ पर होगा सी सही, ऑस्ट्रेलिया।
पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को प्रारंभ किया ऑस्ट्रेलिया ने। क्वेश्चन नंबर 32, सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? ये यहाँ पर क्वेश्चन बताना है, सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? विकल्प यहाँ पर ए है पृथ्वी की ऊपरी परत के सिकुड़ने से, बी विकल्प है चक्रवातों से, डी है समुद्र के भीतर उत्पन्न होने वाले भूकंप से, और डी है ज्वार भाटे के कारण। तो सुनामी के बारे में लगभग सभी को मालूम है कि समुद्र के भीतर जब भू, भूकंप उठता है तो उसी को हम सुनामी कहते हैं और उससे बहुत जो समुद्री इलाके हैं वहाँ पर तबाही आ जाती है।